नमस्कार, आप देख रहे हैं Samachar आपके साथ मैं हूं पराक्रम सिंह शेखावत। बताएंगे आपको इस वक्त की बड़ी खबरें, लेकिन शुरुआत करेंगे सुर्खियों के साथ। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटने और केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद जम्मू कश्मीर को जल्द मिलेगी नई सरकार। निर्वाचन आयोग ने शुरू की विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया। दो हज़ार चौदह में हुआ था पिछला विधानसभा चुनाव। शपथ ग्रहण समारोह से पहले दिल्ली में बैठकों का सिलसिला जारी। अमित शाह के आवास पर हुई भाजपा नेताओं की महत्वपूर्ण बैठक। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी अपने मंत्रिपरिषद के साथ बैठक में की लोकसभा चुनाव में पार्टी के प्रदर्शन की समीक्षा। कांग्रेस कार्य समिति में चुनाव नतीजों पर मंथन। राहुल गांधी को विपक्ष का नेता बनाए जाने पर भी चर्चा। लखनऊ में समाजवादी पार्टी और कोलकाता में टी एम सी की अहम बैठकें। शपथ समारोह के कारण कल से दो दिन तक दिल्ली में नो फ्लाई जोन, कई स्तर पर बढ़ाई गई सुरक्षा। राष्ट्रपति भवन की सुरक्षा के लिए अर्धसैनिक बल, एन एस जी कमांडो, ड्रोन और स्नाइपर्स तैनात। हैदराबाद में राजकीय सम्मान के साथ होगा रामोजी राव का अंतिम संस्कार। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, भारतीय मीडिया में क्रांति लाने वाले दूरदर्शी व्यक्ति ने पत्रकारिता और फिल्म जगत पर छोड़ी अमिट छाप। टी ट्वेंटी विश्व कप में बड़ा उलटफेर। अफगानिस्तान ने न्यूजीलैंड को चौरासी रनों से मात देकर हासिल की लगातार दूसरी जीत। बांग्लादेश ने भी श्रीलंका को हराया। और सुर्खियों के बाद आइए अब खबरों पर नजर डालते हैं विस्तार से। भारतीय निर्वाचन आयोग ने जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया आधिकारिक रूप से शुरू कर दी है। चुनाव आयोग के सचिव जयदेव लाहिड़ी ने प्रेस नोट में कहा कि आयोग ने केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की विधानसभा के लिए आम चुनाव के लिए चुनाव चिन्ह आरक्षण और आवंटन आदेश उन्नीस सौ अड़सठ के पैरा दस बी के तहत कॉमन चिन्ह के आवंटन के लिए आवेदनों को तत्काल प्रभाव से स्वीकार करने का फैसला किया है। इससे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा था कि जम्मू कश्मीर के लोगों को जल्द ही लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकार मिलेगी। यहां पिछला विधानसभा चुनाव दो हज़ार चौदह में हुआ था। केंद्र सरकार द्वारा पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए निरस्त कर दिया था, जिसके बाद जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया, जिसकी अपनी विधानसभा होगी। लद्दाख को भी अलग कर बिना विधानसभा वाले केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया। तब से जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन उपराज्यपाल के हाथों में है।
कल यानी रविवार नौ जून की शाम नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। शपथ ग्रहण समारोह की तैयारियों के बीच दिल्ली में बैठकों का सिलसिला जारी है। आज अमित शाह के आवास पर भाजपा नेताओं की महत्वपूर्ण बैठक हुई, जिसमें कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा की गई। और वहीं लोकसभा चुनाव नतीजे आने के बाद कांग्रेस कार्यकारिणी समिति की बैठक चल रही है। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में हो रही बैठक में चुनावी नतीजों पर मंथन हो रहा है। कांग्रेस को इस चुनाव में निन्यानवे सीट पर जीत हासिल हुई है, जो पिछले लोकसभा चुनाव के नतीजों से बेहतर है। इसके अलावा पार्टी के अंदर एक धड़े का मानना है कि राहुल गांधी को लोकसभा में पार्टी और विपक्ष के नेता का पद संभालना चाहिए। इस अहम विषय पर भी बैठक में मंथन होने की उम्मीद है। और वहीं लखनऊ में समाजवादी पार्टी के कार्यालय में आज पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव ने एक बैठक बुलाई है। बैठक में पार्टी के सभी सांसदों और उम्मीदवारों को मौजूद रहने के लिए कहा गया है। पार्टी कार्यालय के बाहर अखिलेश यादव की तस्वीर और सबके श्री अखिलेश अयोध्या के अवधेश के नारे के साथ पोस्टर लगाए गए हैं। उत्तर प्रदेश में इस बार समाजवादी पार्टी को सैंतीस सीटों पर जीत हासिल हुई है। तृणमूल कांग्रेस के नेता और बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आज शाम कोलकाता में अपने नवनिर्वाचित सांसदों के साथ बैठक करेंगी। दो हज़ार उन्नीस में बंगाल की बयालीस सीटों में से तृणमूल ने बाईस सीटें जीती थी। इस बार ये संख्या बढ़कर उनतीस हो गई है। तृणमूल सूत्रों के मुताबिक आज की बैठक में पार्टी के इस नतीजों का विश्लेषण किया जा सकता है। बैठक में पार्टी के महासचिव और सांसद अभिषेक बनर्जी के भी शामिल होने की बात कही जा रही है। उन्होंने तीसरी बार डायमंड हार्बर लोकसभा सीट से भारी मतों से जीत हासिल की है। और एक बार फिर से नरेंद्र मोदी के हाथ में देश की कमान होगी। कल नौ जून की शाम नरेंद्र मोदी तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस के बाद अब फिर अगले पांच साल के लिए मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे। शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लेने के लिए बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना दिल्ली पहुंच चुकी हैं। दिल्ली हवाई अड्डे पर उनका भव्य स्वागत किया गया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो कि तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे, कल रविवार को शाम को राष्ट्रपति भवन में उनका शपथ ग्रहण समारोह होगा और उसी के तहत बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना भारत आई हैं। उनका विमानतल पर भव्य स्वागत किया गया और ये तस्वीरें आप शेख हसीना के आगमन की देख रहे हैं, जिसमें पारंपरिक अंदाज में भारतीय संस्कृति की झलक को प्रदर्शित करते हुए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना का भव्य स्वागत किया गया। मनोनीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शिरकत करने के लिए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना भारत आ चुकी हैं। शपथ ग्रहण समारोह के अवसर पर भारत के पड़ोसी देश और हिंद महासागर क्षेत्र के नेताओं को विशिष्ट अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है। श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, मालदीव के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद मोइज्जू, सेशल्स के उपराष्ट्रपति अहमद अफीक, मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जुगनूत, नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल और भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे को शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने का निमंत्रण दिया गया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया है। समारोह में भाग लेने के अलावा ये नेता राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की ओर से आयोजित भोज में भी शामिल होंगे। लगातार तीसरे कार्यकाल के शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने के लिए नेताओं की ये यात्रा भारत द्वारा अपनी पड़ोसी पहले नीति और सागर विजन को दी गई सर्वोच्च प्राथमिकता को ध्यान में रखते हुए है। खास बात यह है कि मोदी सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में श्रमिकों और स्वच्छाग्रहियों को भी विशेष तौर पर आमंत्रित किया जा रहा है। नई सरकार शपथ ग्रहण समारोह में दिल्ली में देश और विदेश से आने वाले तमाम वी वी I P मेहमान इकट्ठा होंगे। इसके लिए सुरक्षा व्यवस्था के कड़े इंतजाम किए जा रहे हैं। दिल्ली पुलिस ने नौ और दस जून के लिए दिल्ली को नो फ्लाई जोन घोषित किया है और निषेधाज्ञा लागू की है। इन दो दिनों में paraglider, paramotors, hang glider, U A V S, U A S S, microlight विमान जैसे उप पारंपरिक हाईवे प्लेटफॉर्मों की उड़ानों पर प्रतिबंध रहेगा। इसके साथ बहुस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था की जा रही है। राष्ट्रपति भवन की सुरक्षा के लिए अर्धसैनिक बल, एन एस जी कमांडो, drone और स्नाइपर को तैनात किया गया जाएगा। तमाम बड़े होटल्स को भी सुरक्षा के घेरे में लिया गया है। और वहीं राष्ट्रपति भवन में आज चेंज ऑफ गार्ड समारोह नहीं होगा। पंद्रह और बाईस जून को भी यह समारोह नहीं होगा। राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के शपथ ग्रहण समारोह की तैयारियों और राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों को संबोधित करने के कारण यह फैसला लिया गया है। राष्ट्रपति भवन की तरफ से जारी विज्ञप्ति में यह जानकारी दी गई है। दरअसल राष्ट्रपति भवन में प्रत्येक शनिवार को रस्मी गार्डों की अदला बदली का समारोह आयोजित किया जाता है। चेंज ऑफ गार्ड एक पुरानी सैन्य परंपरा है जिसमें राष्ट्रपति भवन के गार्ड समय समय पर बदले जाते हैं।
तेलुगु देशम पार्टी के अध्यक्ष एन चंद्रबाबू नायडू बारह जून को विजयवाड़ा में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। एन चंद्रबाबू नायडू अपने सलाहकारों द्वारा तय शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर शपथ लेंगे। शपथ ग्रहण समारोह विजयवाड़ा के विजयवाड़ा में गन्नावरम एयरपोर्ट के पास केसरपल्ली I T park में आयोजित किया जाएगा। राज्यपाल एस अब्दुल नजीर उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनके मंत्रिमंडल के सहयोगी, विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री, भाजपा और अन्य एन डी ए सहयोगी दलों के नेता शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लेंगे। हालांकि अभी यह स्पष्ट नहीं है कि एन चंद्रबाबू नायडू के साथ कुछ मंत्री भी शपथ लेंगे या नहीं। चौहत्तर वर्षीय नायडू चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। ये दूसरी बार होगा जब वो आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। वो उन्नीस सौ पचानवे से दो हज़ार चार के बीच संयुक्त आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और राज्य के विभाजन के बाद दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस तक मुख्यमंत्री भी रहे। टी डी पी, जनसेना, भाजपा गठबंधन ने एक सौ पचहत्तर सदस्यीय विधानसभा में एक सौ चौंसठ सीटें जीतकर शानदार जीत दर्ज की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने टेस्ला के सी ई ओ एलन मस्क का आभार जताया है। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करके नरेंद्र मोदी ने कहा कि आपके अभिवादन की सराहना करता हूं। हमारे प्रतिभाशाली भारतीय युवा, हमारी डेमोग्राफी, नीतियां और स्थिर लोकतांत्रिक स्थिर लोकतांत्रिक राजनीति हमारे सभी पार्टनर्स के लिए कारोबारी माहौल प्रदान करना जारी रखेंगे। इससे पहले टेस्ला के सी ई ओ एलन मस्क ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लोकसभा चुनाव में जीत पर बधाई दी थी। और वहीं लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश में पार्टी के प्रदर्शन को लेकर लखनऊ में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने मंत्रिपरिषद के साथ बैठक की अध्यक्षता की। माना जा रहा है कि इस बैठक का उद्देश्य पार्टी के प्रदर्शन की समीक्षा करने के साथ ही सरकार के सभी विभागों के कामकाज को लेकर भी समीक्षा करना था। लोकसभा चुनाव में भाजपा उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटों में से महज तैंतीस सीटें ही जीत पाई है। और मध्य प्रदेश के धार से भाजपा नेता सावित्री ठाकुर ने बंपर वोटों से जीत दर्ज की। कांग्रेस प्रत्याशी राधेश्याम मुवेल को दो लाख से अधिक वोटों से हराकर वो दूसरी बार संसद पहुंची हैं। सावित्री ठाकुर से बातचीत की हमारे संवाददाता अजीत द्विवेदी ने।
बी जे पी ने मध्य प्रदेश से उनतीस में से उनतीस लोकसभा में क्लीन स्वीप किया है और इसमें से धार लोकसभा भी शामिल है। धार लोकसभा से सावित्री ठाकुर हमारे साथ हैं। एन डी ए की बैठक हुई, वहां पर भी आप थीं, क्या लगा आपको, किस तरीके से तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं नरेंद्र मोदी?
देखो, माननीय नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार के प्रधानमंत्री हैं। दस साल में जो काम किए हैं वो बड़े सराहनीय हैं और जनता ने स्वीकार किया है कि मोदी जी आगे भी, और हमारा सपना है कि इस देश को दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित बनाने का वो पूरा होगा और उसी पे भारतीय जनता पार्टी जो आज काम किया है और आज हम पूर्ण बहुमत उनतीस की उनतीस सीटें आई है। जो माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो गारंटी है, जो नीचे लेवल पर जो योजनाएं हितग्राहियों ने और महिलाओं ने जो वोट किया है, भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में पचास परसेंट का आरक्षण जो पंचायत इकाई से लेके उन आरक्षण दे रखा है। अभी माननीय नरेंद्र मोदी जी ने नारी वंदन बिल पास करके और महिलाओं को सशक्त बनाने का काम किया है।
क्या आपकी प्राथमिकताएं रहेंगी वहां पर विकास को लेकर और किस तरीके से कुछ खाका तैयार किया आपने आगामी पाँच सालों के लिए विकास को लेकर?
मध्य प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, डबल इंजन की सरकार है, बड़ी गति से काम चल रहा है। रेलवे का जहाँ तक कि मनमोहन सिंह सरकार थी जब उन्होंने करा था शिलान्यास मैं थी, अभी युद्ध स्तर पे काम चल रहा है और बहुत जल्दी वह आने वाली है। दूसरा, हम स्वास्थ्य और शिक्षा पे काम कर रहे हैं और अभी मैंने जैसे बड़ा जिला होने के कारण तो हम एक केंद्रीय पिछली बार मैंने दिया था पर कुछ कारण वो नहीं हो पाया, इस बार हम पूरी तरह से उसको कराएंगे।
उनतीस में से उनतीस सीटें जो है पहली बार बीजेपी मध्य प्रदेश से जीत कर आई है और धार लोकसभा सीट की बात करें तो विधानसभा में अलग परिणाम थे, लोकसभा में बिल्कुल अलग परिणाम आए हैं। किस तरह देख रहे हैं आप?
लोकसभा चुनाव राष्ट्रहित देश हित के चुनाव होते हैं और इसमें हम लोगों के मोदी जी विश्व के नेता है और मोदी जी को पूरे मानते हैं लोग, और इसलिए मैं मानती हूँ कि उसमें थोड़ा बहुत स्थानीय मुद्दे होते होंगे जो इस बार मैं दूसरी बार की सांसद हूँ, सब जानते हैं, और कार्यकर्ता लोकसभा चुनाव कार्यकर्ता लड़ते हैं और जनता ने इस बार मोदी जी को आशीर्वाद दिया है।
धार में ही भोजशाला है जो कि एक मुद्दा बना हुआ है, उसको किस तरह देखती हैं आप? क्या उसका कुछ निराकरण हो पाएगा, कुछ उसका सॉल्यूशन निकलेगा?
बहुत सारा निराकरण हो चुका है। अभी आर्कियोलॉजी टीम गई है, उन्होंने सर्वे किया है कि भोजशाला जो वहाँ थी पहले वो कुछ उनका वो था और आज कोर्ट में हमारा वो लगा है और कोर्ट का डिसीजन बहुत जल्दी आने वाला है और जल्दी डिसीजन आके हम उसका पूरा करेंगे।
तो धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ मध्य प्रदेश की धार लोकसभा सीट से सांसद Savitri Thakur. Jeet Dwivedi, D D news, Delhi.
Lok Sabha चुनाव में असम के धुबरी में कांग्रेस के रकीबुल हसन ने ए आई यू डी एफ के मोहम्मद बदरुद्दीन अजमल को दस लाख से ज्यादा वोटों से हराकर ऐतिहासिक जीत दर्ज की है। उनकी इस जीत पर खास बातचीत की हमारे संवाददाता कुमार आलोक ने।
हमारे साथ है रकीबुल हसन साहब और धुबरी से इन्होंने बदरुद्दीन अजमल जैसे शख्स को पराजित किया, पराजित ही नहीं किया बल्कि अच्छे मार्जिन से पराजित किया। सर, आपकी जीत के पीछे का क्या कारण था?
कारण तो हिमंत बिस्वा शर्मा और बदरुद्दीन अजमल का जब मिले जो है, जो आपका साजिश है, जो कमीने एटमॉस्फेयर करके आदमी लोगों को गुमराह कर रहा है, उसका खिलाफ आदमी लोगों ने वोट दिया है।
जो कांग्रेस को परफॉर्म करना चाहिए था और ज़्यादा सीटें जीतना चाहिए था, कहाँ कमी रह गई?
असम में सबसे बड़ा अच्छा रिजल्ट है। जोरहाट में गौरव गोगोई का रिजल्ट देखा है, all caste community Gaurav Gogoi को वोट दिया है। प्रद्युत बोरदोलोई का देखा है,
तो ये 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 माना जाए कि आगामी विधानसभा चुनाव में
माना नहीं, मन गया, हम नहीं, हिमंत बिस्वा शर्मा का मन देखिए, वो वो उसका मालूम हो गया, वो पॉलिटिकल साइंटिस्ट है ना, जो वेदर देखता है, वो उसको मालूम हो गया कि उसका चीफ मिनिस्टरशिप जा रहा है।
बदरुद्दीन अजमल का क्या भविष्य रहेगा आसाम में अब सर?
उसका नाम हम लेना नहीं चाहते, अभी आप अभी मत लीजिए, आदमी लोग लेना नहीं चाहते, आप क्यों ले रहे हैं?
तो ये थे रकीबुल हसन साहब, जिन्होंने बदरुद्दीन अजमल को हराया, जो काफ़ी स्टालवर्ट्स हैं असम के, और इनका कहना है कि हम जो परफॉर्मेंस असम में हमने लोकसभा भी किया है, विधानसभा में उससे भी अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा। कैमरामैन रवि धीमान के साथ कुमार आलोक, D D news, Delhi.
Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नए आपराधिक न्यायालय न्याय प्रणाली के लागू होने से पहले की तैयारियों को लेकर शुक्रवार को एक समीक्षा बैठक की। एक जुलाई से लागू होने वाले नए आपराधिक न्याय प्रणाली की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि नया आपराधिक न्याय प्रणाली दंड नहीं न्याय के भारतीय मूल्यों पर आधारित है। साथ ही उन्होंने बताया कि इसके तहत उत्तर प्रदेश के हर जिले में फॉरेंसिक लैब की स्थापना के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट ट्रायल की भी सुविधा दी जाएगी। एक जुलाई से आपराधिक न्याय प्रणाली, भारतीय न्याय संहिता सहित तीन नए कानून लागू होंगे, जिसके लिए कई अधिनियमों, नियमावली, एस ओ पी और शासनादेशों में बदलाव होंगे। इसके मद्देनजर योगी आदित्यनाथ ने दिशा निर्देश जारी करते हुए कहा है कि बिना किसी देरी के इससे संबंधित सभी प्रक्रियाओं को पूरा किया जाए। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कांस्टेबल, उपनिरीक्षक, इंस्पेक्टर, अभियोजक, जेल कर्मचारी की विधिवत ट्रेनिंग को तीस जून तक पूरा करने के साथ साथ आम जनता को भी जागरूक करने का निर्देश दिया। नए आपराधिक न्याय प्रणाली के तहत I P C की जगह भारतीय न्याय संहिता, सी आर पी सी की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और इंडियन एविडेंस एक्ट की जगह भारतीय साक्ष्य कानून लागू होगा। डेवलपर कंपनी गिटहब के सी ई ओ ने कहा है कि भारत में दुनिया की सबसे बड़ी डेवलपर कम्युनिटी बनने की संभावना है। माइक्रोसॉफ्ट के स्वामित्व वाले गिटहब के सी ई ओ थॉमस डोमके इस समय एक सम्मेलन के लिए भारत दौरे पर हैं। भारत में ए आई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के विकास को लेकर अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा कि भारत एक विशाल आर्थिक अवसर के केंद्र में है। भारत ऐसे समय में दुनिया के सबसे बड़े डेवलपर समुदाय का केंद्र बनने जा रहा है जब दुनिया भर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का युग शुरू हो रहा है। उन्होंने विश्वास जताया है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के युग में भारत सबसे आगे होगा। इससे पहले माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन और सी ई ओ सत्य नडेला भी भारत के दो हज़ार सत्ताईस तक गिटहब पर सबसे बड़े डेवलपर समुदाय बनने की उम्मीद जता चुके हैं। गिटहब एक डेवलपर प्लेटफॉर्म है जो डेवलपर्स को अपना कोड बनाने, संग्रहित करने, प्रबंधित करने और साझा करने की अनुमति देता है। भारत इस प्लेटफॉर्म पर सबसे तेजी से बढ़ने वाला बाजार है। भारत अमेरिका के बाद दूसरा सबसे ज्यादा जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोजेक्ट रखता है। थॉमस डोम डोमके बारह जून को बेंगलुरु में गिटहब कॉन्स्टेलेशन दो हज़ार चौबीस कार्यक्रम में भाग लेंगे। मीडिया जगत की एक प्रसिद्ध हस्ती इनाडू और रामोजी फिल्म सिटी के संस्थापक रामोजी राव का आज सुबह तेलंगाना के हैदराबाद में निधन हो गया। रामोजी राव का हैदराबाद के स्टार अस्पताल में इलाज चल रहा था। आज सुबह उन्होंने अंतिम सांस ली। तेलंगाना सरकार ने राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार की घोषणा की है। उधर टी डी पी प्रमुख एन चंद्रबाबू नायडू ने दिल्ली में रहते हुए रामोजी राव को श्रद्धांजलि दी। रामोजी राव को आइकॉनिक मीडिया बैरन और फिल्म मुगल कहा जाता था। एक मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मे रामोजी राव ने बिजनेस और फिल्मों की दुनिया में खूब नाम कमाया। उन्होंने रामोजी ग्रुप की नींव रखी, जिसमें दुनिया का सबसे बड़ा film studio Ramoji film city, E T V network और इनाडू तेलुगु अखबार भी आता है। कई सुपरहिट तेलुगु फिल्मों का को बनाने का श्रेय रामोजी राव को जाता है। और मनोनीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामोजी राव के निधन पर शोक व्यक्त किया है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट करके संवेदना प्रकट की। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक तस्वीर पोस्ट की और लिखा कि रामोजी राव गारू का निधन बेहद दुखद है। वो एक दूरदर्शी व्यक्ति थे जिन्होंने भारतीय मीडिया में क्रांति लाई। उनके समृद्ध योगदान ने पत्रकारिता और फिल्म की दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ी है। अपने उल्लेखनीय प्रयासों के माध्यम से उन्होंने मीडिया और मनोरंजन जगत में नवाचार और उत्कृष्टता के नए मानक स्थापित किए। भारत के विकास के लिए रामोजी राव गारू को जुनून था। मैं भाग्यशाली हूं कि मुझे उनके साथ बातचीत करने और उनके ज्ञान से लाभ उठाने के कई अवसर मिले। मैं उनके परिवार, मित्रों और अनगिनत प्रशंसकों के प्रति इस कठिन समय में संवेदना व्यक्त करता हूं। तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामोजी फिल्म सिटी के संस्थापक रामोजी के निधन पर शोक संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि भारतीय मीडिया और भारतीय पत्रकारिता और साथ ही साथ भारतीय फिल्मों को बढ़ाने में रामोजी राव का जो योगदान था वो उल्लेखनीय था और महत्वपूर्ण था। प्रधानमंत्री ने रामोजी के साथ बिताए गए संस्मरणों को भी याद किया।
फिल्म निर्देशक एस एस राजामौली, संगीतकार एम एम किरवानी सहित कई हस्तियों ने हैदराबाद फिल्म सिटी में ईनाडु और रामोजी फिल्म सिटी के संस्थापक रामोजी राव को अंतिम श्रद्धांजलि दी। और मीडिया पर्सनालिटी और रामोजी ग्रुप के चेयरमैन रामोजी राव को श्रद्धांजलि देते हुए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया है। और रामोजी फिल्म सिटी के संस्थापक रामोजी राव का निधन, ये उन्होंने लिखा कि मुख्यतः पत्रकारिता और सिनेमा के क्षेत्र में एक बड़ी क्षति है। इन क्षेत्रों में अनूठी विशेषताओं और परंपराओं को जोड़ने में उनकी अग्रणी भूमिका और उनके योगदान को लंबे समय तक याद रखा जाएगा। और अब बात टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की। अफगानिस्तान ने टी ट्वेंटी विश्व कप में न्यूजीलैंड को चौरासी रनों के बड़े अंतर से हराकर बड़ा उलटफेर कर दिया है। आज खेले गए मैच में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए अफगानिस्तान की टीम ने न्यूजीलैंड को जीत के लिए एक सौ साठ रन का लक्ष्य दिया। हालांकि न्यूजीलैंड की टीम अफगानिस्तानी गेंदबाजों के आगे पंद्रह ओवर भी नहीं टिक पाई और पचहत्तर रनों पर ऑल आउट हो गई और मैच गंवा दिया। अफगानिस्तान के लिए राशिद और फलहक ने चार चार विकेट झटके। वहीं टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप में आज खेले गए दिन के दूसरे मैच में बांग्लादेश ने श्रीलंका को दो विकेट से हराकर अपने अभियान की शुरुआत की है। वहीं मौजूदा सीजन में यह श्रीलंका की दूसरी हार है। मुकाबले में टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी श्रीलंका ने निर्धारित बीस ओवर में नौ विकेट गंवाकर एक सौ चौबीस रन बनाए थे। जवाब में बांग्लादेश ने उन्नीस ओवर में आठ विकेट खोकर एक सौ पच्चीस रन बनाए और दो विकेट से मुकाबला अपने नाम कर लिया। टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप में आज तीसरा मैच नीदरलैंड्स और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेला जाएगा। भारतीय समय के अनुसार यह मुकाबला शाम आठ बजे यानी कि आज रात आठ बजे शुरू होगा। मौजूदा विश्व कप में दोनों टीमें एक एक मैच जीत चुकी हैं। आज दोनों टीमों की कोशिश दूसरा मैच जीतकर तालिका में शीर्ष पर काबिज होने की होगी। वहीं ग्रुप स्तर का एक एक मैच खेल चुकी है ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की टीम आज अपने दूसरे मैच में मैदान पर उतरेंगी। टी ट्वेंटी विश्व कप के पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया ने जीत से अपने अभियान की शुरुआत की थी। वहीं इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच खेला गया मैच बेनतीजा रहा था। आज के मैच में इंग्लैंड की नजर टूर्नामेंट में अपनी पहली जीत पर टिकी होगी। और इसी के साथ ही समाचार में अभी के लिए इतना ही, लेकिन DD News पर खबरों का सफर कभी नहीं थमता। देखते रहिए DD News, क्योंकि ये भरोसा है सच का। नमस्कार।
वृक्षाः सत्पुरुषा इव।